नमस्कार दोस्तों, कुछ लिखा है जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। प्रत्येक व्यक्ति अपने पूर्व जन्मों के अनुसार नया जन्म पाता है। मनुष्य का जन्म भी कर्मों के अनुसार ही निर्धारित होता है। प्रत्येक व्यक्ति के विचार, आदतें, स्वभाव तथा जीवन यापन के तरीके एक दूसरे से पृथक होते हैं। जो मनुष्य जिस स्वाभाविक एवं वैचारिक उन्नति के साथ या अवनति के साथ पैदा होता है, अंत तक वह उस वैचारिक स्थिति को ही सर्वश्रेष्ठ मानता है तथा उसी प्रकार के दूसरे मनुष्यों के साथ अपना मेलजोल बढ़ाता है। कई बार जब मनुष्य उच्च विचार एवं उच्च स्वभाव का होता है तथा दूसरे समकक्ष विचारधारा उन्नति प्राप्त लोगों का अभाव वो देखता है तो ऐसे में यह भी देखा गया है कि मनुष्य अकेला रह के भी कई बार जीवन बिताता है और अकेले में अपने आप को खुश पाता है वैचारिक मतभेद के कारण। सात्विक विचारधारा किसी भी मनुष्य में बिना पूर्व कर्मों एवं वर्तमान जीवन में सात्विक पथ, सात्विक भोजन, सात्विक कर्म, सात्विक संगति पर आगे बढ़े बिना विकसित नहीं हो सकती है। इसमें पूर्व जन्म के भी योगदान होंगे और इस जन्म में भी आपका सात्विक पथ की तरफ़ बढ़ना, शास्त्र अध्ययन इत्यादि मैटर करता है। यदि शिक्षित होकर भी स्वभाव के परिवर्तन की बात मनुष्य नहीं सोचता है और अपने जीवन से क्रोध, घृणा, अशांति तथा लालच जैसी तामसिक प्रवृत्ति को दूर करने पर विचार नहीं करता है तो निश्चित तौर पर वह शिक्षा, ज्ञान या ज्ञान की उत्पत्ति मात्र भी नहीं हो सकती। तो ऐसी शिक्षा ना तो फिर शिक्षा है, ना ज्ञान या ज्ञान की उत्पत्ति मात्र भी वो नहीं है। जो व्यक्ति जीवन भर बुरे कार्यों में लिप्त रहता है, वह भी यह चाहता है कि उसकी औलाद भविष्य में शिक्षित होकर एक सात्विक मार्ग को अपनाए, जिसका सीधा अर्थ यह है कि जीवन भर उसके अंदर यह बात थी कि वह गलत मार्ग पर है, किंतु मन के वशीभूत होकर आत्मा की आवाज़ को सुन ना सका। जब आप चीज़ों से बंधने लगे तो सावधान होना होगा समय के रहते, क्योंकि भौतिक सुख अपनी बाहें फैला रहा है, लालच दे रहा है कि आओ यहाँ धन है, पद है एवं वासना है, इन सब का उपभोग करो। कहाँ भगवान और भक्ति के चक्कर में आप पड़े हैं।
मन आपको लालच देगा, प्रकृति एवं पुस्तकें जिसकी मित्र होगी, भगवान स्वयं जिसके गुरु होंगे, आत्मा जिसकी खुद पुस्तकालय होगी तथा शांति एवं एकाग्र मन जिसका धन होगा, निश्चित तौर पर कलयुग में वह मनुष्य सात्विक मार्ग से होता हुआ ज्ञान रूपी मंजिल की ओर अग्रसर रहेगा। धन्यवाद।